मेरे चैनल को सब्स्राइब कीज़े और इस पैल के बटन को तो जरूर दबाईए तभी मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहुचेगा हालो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ चिकन की एक ऐसी रेसिपिश शेयर करूंगी जिसको आपने अकसर पार्टीज में या फिर रेस्टोरेंट्स वगेरा में तो खाया होगा लेकिन आपने इसको घर पर बहुती कम ट्राइ किया होगा और अगर आप इसको घर पर एक बार ट्राइ कर लेंगे तो आप इसको बार बार बनाना चाहेंगे ये बहुती डेस्टिवन का तयार होती है मैं बना रही हूं चिकन निजामी और इसको बनाने के लिए मैंने हाफ केजी चिकन को अच्छे से वाश करके रखा हुआ है दो मीडियम साइस की प्यास को मैंने चौपर में कट कर लिया है आप आमलेट की प्यास के तरह इसको काट सकते हैं यह चुकिन निजामे का खास मसाला है, इसमें एक टेबिल स्पून कद्धुकश की हवा सूख हवा नारिया लिया है, एक टीजपून खशखश लिये, बारा से पंदरा काजू लिये हैं, एक टीजपून तिल लिये हैं, आप इसकी जगा मुमफली का भी इस्तुमाल कर सकते है या फिर इसके बिकर सकते हैं, और एक टीजपून सीरा लेंगे, इसको हम पेस्ट बना लेंगे, या फिर पाउडर, दो टेबिल स्पून दूद के उपर जमेवी मलाई लिये हैं, चार टेबिल स्पून ताजा दही लिया है, जिसको अच्छे से बीट करके रखा है, दो से सिर्ष पाउडर्ड मसाले हैं, इसमें एक टीजपून लाल मिर्ज का पाउडर है, हाफ टीजपून गरम मसाला पाउडर है, एक टीजपून नमक के और वन थर टीजपून हल्ती है, नमक और मिर्च आ अपने टेश के विसाब से भी ले सकते हैं, चो इसलिए réponse के बीए में खास मसाले लिए हैं वो हम इसमें ट्रांसफर कर देंगे और मीडियम टू है फ्लेम पर हम इनको ड्राइर रोस्ट करेंगे हमें इनको इस तरह से रोस्ट करना है कि इन में से एक अच्छे से खुश्बू आने लगे और बिल्कुल हलका सा इनका कलर चेंज हो जाए हमें इनका कलर टार्ग बिलकुल भी नहीं करना है ध्यान रखना है ये देखिए अब हम इसका एक पाउडर या पेस्ट बना लेंगे अब हम एक पैन में तेल कर लेंगे और तेल के करम होते ही हम इसमें चोटी लाची लांग और तिजपत्ता डाल देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए इसको बस सौटे कर लेंगे जिससे कि इसका फ्लेवर तेल में रिलीज हो जाएगा और अब हम इसमें प्यास डाल देंगे और प्यास को लाइट पिंक होने तक फ्राइ कर लेंगे यह देखिए हमाई प्यास हो है लाइट पिंक हो गई है इसे जादा हम इसको डाग नहीं करेंगे अब हम इसमें चिकन डाल देंगे और मीडियम टू हाय फ्लेम पर हम चिकन को इस तरह फ्राइ करेंगे कि इसका कलर जो है और आफ वाइड हो जाए यह देखिए हमाया चिकन का कलर चेंज हो चुक है अब हम इसमें सभी पाउडर्ड मसाले डाल देंगे और अध्रक और लेसुन का पेस्ट भी डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि मसाले जलेंगे नहीं और इन मसालों की रोई समेल खतम होने तक हम इसको फ्राई करेंगे यानि कि हम इसको तेन से चार मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्राई करेंगे हमारे मसाले ये फ्राई हो चुक है अब हम इसमें दही डाल देंगे और मीडियम टू हाई फ्राई कर लेंगे जब तक कि दही का पानी, ड्राएँ नहीं हो जाता है यह देखिए, दही के साथ हमारे चिकन अच्छे से, फ्राई हो चुका है अब हमने निजामी चिकन बनाने का जो खास निजामी मसाला लिया था वो हम इसमें डाल देंगे, इसका मैंने पेस्ट बना लिया था आप चाहें तो इसका पाउडर भी बना सकते हैं और हम जार को भी खंगाल देंगे क्योंकि हमारे जार में बहुत पेस लगा हुआ है और इसको हम मीडियम टू हाय फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे बहुत ही अच्छी खुश्बुआना शुरू हो गई है हमारे चुकिन में से अब हम इसमें दूद के उपर जमीवी जो मलाई होती है वो डाल देंगे आप चाहें तो यहाँ पर फ्लेश क्रीम जैसे की अमूल क्रीम या फिर कोई भी कुकिंग क्रीम डाल सकते हैं इसको हम मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें पानी डालेंगे तो इसके ग्रेवी को जो है हम गाड़ा रखेंगे तो हम इसमें जादा पानी नहीं डालेंगे हम इसमें half cup के करीब पानी डालेंगे यानि की 100 ml के करीब इसको mix करेंगे और अब हम इसके lid लगा देंगे और ठक कर हम इसको 12 से 15 मृट कुक करेंगे जब तक हमारे चुकन गल नहीं जाता है तो 15 मृट मैंने इसको low flame पर कुक कर लिया है अब हम इसको चेक कर लेते हैं यह देखिए बहुत ही अच्छी हमारे चुकन की consistency आई है इसी तरह का गड़ा गड़ा था चुकन हमें बनाना है अब हम गैस की flame को बंद करेंगे और यहां पर हम हरा धनिया और हरे मेर्ज करनिश करेंगे और इसको mix करके सर्फ करेंगे अब हम अपने चिकन डिजामी को सर्फ कर लेते हैं यह देखिए इसकी कितनी rich और कितनी delicious क्रेवी बनी है और इसमें से इतनी अच्छी खुश्बु आ रही है कि आप इसको जब बनाएंगे तब ही जान पाएंगे जबर आप इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए और आप इसको सर्फ कीजिए पटर नान, नान, कुल्चा, रोटी आपको यह बहुत ही पसंद आएगा और हमेशा की तरह मैं आपसे रेक्वेस्ट करूंगी रेसिपी अच्छी लगिए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यूँ